हेलो सोल्जर, जय हिंद, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे और होने भी चाहिए, क्योंकि आप इंडियन एयरफोर्स के AFCAT के exam दे चुके हैं और अब आप, जो अब आप बिल्कुल फ्री हो, तो अब आपको किसी प्रकार की टेंशन नहीं होनी चाहिए। लेकिन बच्चों के मन में अभी भी टेंशन बनी हुई है कि कट ऑफ क्या रहेगी, हमने क्वेश्चन जो कर लिए वो कर लिए, अब क्या कट ऑफ रहेगी सर, ये ज़रूर बता दीजिए। तो मैं आज की वीडियो में आपके सामने यही लेकर आया हूँ कि what will be the next your plan and what will be the cut off of 2022 intake first. So without any wasting your time let's begin. तो आपको पता है आपका exam शेड्यूल हुआ 12 से 14 फरवरी को और हम लगातार आपके साथ बने हुए थे। पिछले जो वीडियो में हमने जितने भी डिस्कस किए क्वेश्चन जो पूछे गए वो सभी हमने लगातार वीडियो पब्लिश की और आपने काफ़ी सपोर्ट भी किया। इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, हम आगे भी आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे, ठीक है। तो Difficulty लेवल मैं डिस्कस करता हूँ पहले कि क्या Difficulty लेवल रहा AFCAT का अब की बार। तो इंग्लिश के अंदर 23 से 25 क्वेश्चन आपसे पूछे गए और मॉडरेट लेवल ही कहूँगा, ज़्यादा जो है हार्ड भी नहीं था और इजी भी नहीं था ये। और हार्ड और इजी वैसे कुछ होता नहीं है, अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी और क्वेश्चन आपको दिखा और वो आ गया तो वो इजी, अगर वो नहीं आया तो बस हार्ड वो, चाहे वो आपको बिल्कुल कितना ही इजी क्वेश्चन नहीं हो वो वो लेकिन आपको आया ही नहीं तो वो फिर हार्ड ही आपके लिए तो। और बात करूँ मैं जनरल अवेयरनेस की तो 15 से 20 क्वेश्चन आए हैं, मॉडरेट लेवल के आए हैं, ना ही ज़्यादा मैं कहूँगा ईजी है, इसमें भी हार्ड भी नहीं है। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी पूछे गए जो तुक नहीं बनता उनको पूछने का, लेकिन पूछे गए। और न्यूमेरिकल एबिलिटी की मैं बात करूँ तो 10-12 क्वेश्चन पूछे गए, इसके अंदर भी डिफ़िकल्ट कहूँगा मैं इसको, क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग बच्चों के द्वारा बताया कि टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा था रीजनिंग और जो न्यूमेरिकल एबिलिटी जैसे क्वेश्चंस में, तो इसको मैं थोड़ा डिफ़िकल्ट कहूँगा। लेकिन डिफ़िकल्ट लेवल का कुछ नहीं होता, लेकिन आपने अच्छे से प्रैक्टिस की होगी तो सब आपके लिए ईजी ही होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा कि आपको आगे क्या प्लान चाहिए, क्या कट ऑफ रहेगी। अगर आप इसके अंदर लाइक करते हैं तो आपको एसएसबी की जो है प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो मैं सबसे पहले प्रीवियस ईयर कट ऑफ देख लेता हूँ क्या रही। तो 2021 में जो सेकंड इंटेक हुआ उसके अंदर 157 मार्क्स रही थी कट ऑफ, और 2021 में जो फर्स्ट इंटेक हुआ उसमें 165 मार्क्स रही, और 2020 फर्स्ट इंटेक में 155 रही, और 2019 के जो 133, ये आप देख लेना। इन सभी को आपने आपने देखा तो क्या आपको लग रहा है कि कट ऑफ जो है वो 50 से 60 परसेंट के अंदर ही लाई करती है, यानी कि आपका exam जो है 300 मार्क्स का होता है, उसमें से आपने अगर 155 से और 160 तक आपने देखा, इसमें लगभग इतने ही हैं, इतने आपके स्कोर कर पा रहे हैं, तो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इनमें पीछे देख सकते हैं आप, ये पीछे 5 साल की कट ऑफ है, तो इनके अंदर आप थोड़ा आइडिया लगा लीजिए। तो अब मैं बताऊंगा कि what will be the cut off of 2022। अगर आपके प्यारे साथियों 155 से लेकर 161 के बीच में आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आप श्योरली आपको एसएसबी के लिए प्रिपेयर हो, प्रिपेयर हो जाना चाहिए। और कुछ बच्चों के डाउट रहते हैं कि सर हमारे मान लो हमने बस कट ऑफ ही क्लियर की है, थोड़ी सी बस हमने कट ऑफ क्लियर की है रिटर्न की, क्या हमको इसमें एसएसबी के अंदर मौका मिलेगा, उनके बैड डिप्रेशन जाएगा कि इनके कम नंबर है बस इनको पास नहीं करना चाहिए। तो मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको बताना चाहूँगा, एसएसबी फौज एक ऐसी संस्था है हमारे देश की जिसमें कोई भेदभाव नहीं किया जाता स्टूडेंट्स कैंडिडेट्स के साथ में। अगर आप वहाँ पर पहुँचे हो तो उन्होंने पता है कि exam क्लियर करके आया है और इसने इसकी जो मेंटल एबिलिटी है वो ठीक है, अब हमको इसका कॉन्फिडेंस चेक करना है। कॉन्फि वहाँ पर जो इंटरव्यू होगा, मैं खुद फेस कर चुका हूँ इंटरव्यू, मुझको पता है, मैं आपको अच्छे से बता पाऊँगा कि इंटरव्यू के अंदर सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस देखा जाएगा, आपका कोई ये मैटर नहीं करता कि आपके कितने मार्क्स आए हैं पीछे, नहीं, वो फाइनल मेरिट जाएगी, वो डिपेंड करता है। लेकिन जितने अच्छे मार्क्स होंगे आपको, आपको उतना बेनिफिट होगा। लेकिन आपके 155 और 161 है तो आपका सिलेक्शन श्योर है। मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे साथियों, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आपका exam हो चुका है, अगर आपके इसके अंदर लाई कर रहे हैं तो आप डेफिनेटली ज्वाइन करेंगे AFCAT को। और अब आपको मेरे, मेरे ख्याल से सीडीएस की भी प्रिपरेशन जो है स्टार्ट कर देनी चाहिए। आप फौजी हो, आपको रुकना नहीं है, आपको लगातार जो है प्रिपरेशन करते रहना जब तक आपकी मंजिल ना मिले, ठीक है। और आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा कि हम लगातार आपके पास वीडियो लाते रहे हैं, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक भी कर देना है, ताकि हम आगे जो सीडीएस की जो प्रिपरेशन है वो भी स्टार्ट कर सकें। तो आपको सीडीएस में लग जाना है, एक दो दिन का तो रेस्ट लीजिए, मुझको पता है आपने काफ़ी टाइम लगाया हुआ है AFCAT पे, तो थोड़ा एक दो दिन का रेस्ट लीजिए, थोड़ी मोटिवेशनल मूवीज़ देखिए, जैसे शेरशाह हुई और उरी जैसी मूवी हुई, उनको देखने के बाद में एक जज्बा होगा, जुनून होगा। और मेरे प्यारे साथी मैं बता दूँ, फौजी से बड़ा कोई रुतबा नहीं होता। जब आप ज्वाइन करोगे तो आपकी ये मेहनत जो होगी, आपको लगेगा कि हाँ हमने एक बढ़िया डायरेक्शन में मेहनत की और आज हम एक फौजी बन गए, तो उससे बड़ा कोई रुतबा नहीं होगा मेरे प्यारे साथियों। तो आपको जी जान से मेहनत करनी है और अब सीडीएस को टारगेट करना है। तो thank you, जय हिंद।